Hello everyone, good morning. और अभी चाय से आज दिन की शुरुआत नहीं हो रही है, क्योंकि आज मेरा व्रत है तो मैं चाय तो पी नहीं हूँ इसलिए। और मैं इनको चाय पानी सब दे चुकी हूँ और फिर मैं आ गई हूँ किचन में सब्ज़ी फ्राई करने के लिए। और मैं आज LaukiKiSabji बना रही हूँ और वो भी कुकर में, हेल्दी और टेस्टी। कुकर में सिंपल तेल डाल के अपना जो भी राई जीरा डाल के और अपना उसको अच्छे से मैं फ्राई कर दी हूँ। फ्राई करने के बाद उसमें मसाले डाल दी। मसाले में वही अपने जो बेसिक मसाले रहते हैं, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च, क्योंकि मैं तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर यूज़ नहीं करती हूँ, और थोड़ा सा गरम मसाला। और उसके बाद नमक डाल के उसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लें, मिक्स कर ली हूँ। और इसमें ज़्यादा पानी बिल्कुल भी डालना नहीं होता है, क्योंकि लौकी भी पानी छोड़ती है, है ना, इसलिए हल्का सा मतलब करीब छोटा ग्लास कप में माप मान लीजिए आधा कप पानी मुश्किल से, तो उतना पानी डाल के मैं कुकर को बंद करके और इसमें फिर मैं मतलब तेज़ में तीन सीटी करीब तीन चार सीटी बुला लेती हूँ। और सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनती, बिल्कुल परफेक्ट बनती है, बहुत सूखी नहीं रहती है, बहुत ज़्यादा गीली भी नहीं होती है और बहुत अच्छी टेस्टी रहती है। पूरे देखिए उसकी जो पौष्टिकता रहती है वो सब्जी में ही रहती है। देखिए हल्का सा पानी डाल दी हूँ और वैसा कुकर को बंद करके रख दूँगी। बहुत ही एक तो वैसे भी LaukiKiSabji बहुत पौष्टिक रहती है। कुकर लगा दी हूँ और बस तीन चार सीटी तक वेट करूँगी। ये देखिए हमारी सब्जी बनके तैयार हो गई है। कलर कितना सुंदर लग रहा है। फिर इसमें हरी धनिया कट करके रखी थी तो हरी धनिया भी उसमें डाल दूँगी और हरी धनिया डालने के बाद तो उसका अलग ही कलर लगने लगता है। ये देखिए, और आप लोग भी ट्राई ज़रूर करिए ऐसे बना के, बहुत ही टेस्टी लगती है, अच्छी लग रही है।
Hello everyone, welcome back to my channel life of Rashmi. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो देखिए अभी आज अगहन का गुरुवार है, आज मेरा व्रत है। मैं अगहन महीने में जो हिंदी महीना जो अगहन होता है उसमें जितने भी थर्सडे पड़ते हैं बृहस्पतिवार, तो मैं व्रत करती हूँ। इस बार चार पड़ रहे हैं, आज चौथा है, आज मेरा ये आखिरी व्रत है अगहन के जो गुरुवार मैं कर रही हूँ। ये सुबह तो मैं उठ गई थी और पूरा सब काम वाम करने के बाद, और क्या जब तक चाय नहीं पियो हाथ पर चलते नहीं है, लेकिन अब चूँकि ये चार ही थर्सडे करना था ना, तो इसलिए मैं ना इस व्रत में मैं नहाने के पहले पानी भी नहीं पीती, चाय की तो आप छोड़िए। और इतनी ठंड लग रही थी और पानी पीने की आदत है गर्म पानी चाय की, तो बहुत दिक्कत हुई। लेकिन अब पूरा मैं उठ के जब पूरा काम वाम कर ली, उसके बाद किचन पूरी साफ करी, फिर मैं और नहाने के आने के बाद फिर मैं चाय पी हूँ, हैं। और ये देखिए किचन आप देखिए एकदम साफ है, सिर्फ ये जिसमें चाय बनाई थी ये चाय का बर्तन है और ये पानी का ग्लास वो है ग्लास। बाकी किचन मेरी एकदम साफ है, है ना। तो उसके बाद वही फिर चाय वगैरह पी ली। चाय पीने के बाद फिर मैं पूजा करने के लिए गई। पूजा करके अभी मैं आई हूँ और अब थोड़ा सा कुछ देखती हूँ, थोड़ा दूध वगैरह ले लेती हूँ और उसके बाद फिर आज मैं जाऊँगी कहीं घूमने, मैं कहीं बाहर जाऊँगी, बताऊँगी। क्या पहले से कुछ प्लान रहे और फिर बता दो, हैं, तो पहले से प्री प्लानिंग करके चलो तो कभी वो सक्सेस नहीं होती है। मतलब कुछ ना कुछ ऐसा होता है कि हमको प्लान जो है अपना कैंसिल करना पड़ता है, है ना, इसलिए मैं पहले से नहीं बताई थी। तो बस अभी मैं कुछ ले लेती हूँ। हाँ देखिए आज थर्सडे है ना, इसलिए ये येलो कलर, मतलब ये सिर्फ अभी व्रत कर रही हूँ, फास्ट कर रही हूँ इसलिए येलो पहनती हूँ, ये नहीं, मतलब मैं हर गुरुवार को, हर थर्सडे को मैं येलो कलर ही पहनती हूँ। चाहे सूट पहनूं, गाउन पहनूं, साड़ी पहनूं, जो भी पहनूं, येलो की होती है, ये मेरा नियम है, है ना। तो ठीक है, फिर मैं थोड़ी देर बाद मिलती हूँ। कहाँ जा, कहाँ जा रही हूँ वो मैं आप लोगों को बताऊंगी, देखते जाइए प्लीज, वीडियो पूरा देखा करिए ना, है ना। तो फिर मैं मिलती हूँ थोड़ी देर के बाद। और ठंड आप लोग के यहाँ कैसी ठंड है? यहाँ तो बहुत तेज, बहुत ही ज्यादा टेम्परेचर जो यहाँ का है दस बारह ऐसे डिग्री चल रहा है। मतलब सुबह उठो तो हिम्मत नहीं होती, लेकिन अब क्या करो, उठ के करना पड़ता है। लेडीज को तो बहुत जरूरी है ना जल्दी उठ के अपना सब। लेडीज अगर देर तक सोएंगी तो फिर अच्छा नहीं है ना। अपन को तो ठंड हो, गर्मी हो, बारिश हो, जो अपना रूटीन है वो तो रूटीन तो चेंज नहीं होता है। वीकेंड में है ना, जैसे मान लो सभी लोग घर में हैं तो थोड़ा टाइम बे टाइम हो जाता है, थोड़ा लेट। जैसे मेरे यहाँ संडे को जनरली लेट होता ही है, संडे को पूरा शेड्यूल जो है ना वो पूरा ही डिस्टर्ब हो जाता है, कभी भी टाइम टू टाइम नहीं चलता। बाकी मंडे टू सैटरडे तो एकदम फिक्स टाइम है, इस टाइम पे ये, इस टाइम पे ये, इस टाइम पे ये, इस टाइम पे ये। लेकिन संडे को कुछ नहीं, संडे को तो जिस टाइम पे जो भी हो रहा है करना हमको है ना। ठीक है, तो मिलते हैं थोड़ी देर बाद। तो चलिए अब फाइनली मैं जा रही हूँ, और कहाँ जा रही हूँ आप लोगों को मैं लेके चलती हूँ साथ में, फिर बताती हूँ कि मैं कहाँ जा रही हूँ। ठीक है, मैं पूजा वूजा करके आ गई हूँ और जो भी दोपहर में जो लेना था वो सब ले ली हूँ। और उसके बाद अब मैं तैयार हो गई हूँ और अब मैं जा रही हूँ जहाँ मेरे को जाना था। ये देखिए मैं, ठीक है, तो आप लोग भी चलिए चलते हैं। ठीक है, तो आप लोग भी चलिए चलते हैं।
विशाल से वापस आते समय जो शॉप लगती है ना गर्म कपड़ों की, वहाँ भी हम लोग रुके। बहुत अच्छे अच्छे स्वेटर, जैकेट वगैरह थी, लेकिन लेट ज़्यादा हो गए थे इसलिए हम लोग ले नहीं पाए। पसंद तो बहुत सारी आ रही थी तो इसलिए हम लोग ले नहीं पाए, लेकिन बहुत ही अच्छी अच्छी थी, फिर कभी जाएंगे। और ठंड इतनी तेज़ हो गई थी। फिर आते समय यहाँ भिलाई वालों को मालूम होगा, सिविक सेंटर है, वहाँ पे एक चायपुर, ये देखिए आप पढ़ सकते हैं, ये एक ठेला लगाता है, बहुत ही इसकी चाय बहुत ज़्यादा फेमस है, उन नाम ही चायपुर है। तो हम लोग बैठ के वहाँ पे, और कुल्हड़ में चाय देता है, पीने में बहुत अच्छा लगता है। तो वहाँ हम लोग रुक के, एक तो मेरा फास्ट था और इतनी अच्छी चाय लग रही थी कि मैं क्या बताऊँ, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चाय लग रही थी। हम लोग चाय पीते हुए फिर हम लोग घर आए हैं।
तो देखिए आप लोगों ने देखा होगा कि मैं कहाँ गई थी। मैं गई थी विशाल मार्ट, ठीक है।
असल में मेरे को कोई ज़्यादा वहाँ कुछ सामान लेना नहीं था, लेकिन ना घर के अंदर बहुत ज़्यादा बोरियत हो रही थी, तो बोले कहाँ चलें, कहीं चलना चाहिए, घर से बाहर निकलना है, तो इसलिए फिर तो मैं vishalMart गई थी। और, और कहीं भी आप मार्केट जाओ शॉपिंग करने, नहीं भी जा रहे हो तो भी वहाँ कुछ चीज़ें ऐसी दिख जाती हैं जो कि ऐसा लगता है कि नहीं ये हमारे लिए ज़रूरी है, आवश्यकता महसूस होने लगती है उस चीज़ की हमको। अगर नहीं जाएंगे, वो नहीं दिखेगी तो फिर हमको कुछ नहीं लगेगा। तो बस यही मेरे साथ भी हुआ, वहाँ पे गई जबकि लेने कुछ नहीं गई थी, बस यही था कि थोड़ा सा घर से बाहर निकलना है और थोड़ा सा घूम फिर के आना है, है ना। ठंड भी बहुत ज़्यादा है, तो दोपहर के समय गई थी। अब आज तो मेरा फास्ट भी था, तो पूजा वगैरह करके जब उठी हूँ उसके बाद फिर तैयार होके फिर सीधे हम लोग चले गए और शाम को वही मेरे ख्याल से करीब छः साढ़े छः तक हम लोग वापस आ गए। लेकिन ठंड यहाँ बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा। आप लोग कमेंट करके बताइएगा आप लोग के यहाँ कैसी ठंड है। यहाँ छत्तीसगढ़ में तो बहुत ज़्यादा ठंड है। तो उसके बाद वही जो जो सामान लाई मैं बोली, और उसके बाद तो मैं कुछ वीडियो बना भी नहीं पाई। मैं सोची कि चलो जो लेके आई हूँ तो दो ही चार सामान है, तो मैं बोली चलो एक बार आप लोगों के साथ वो शेयर कर लो। चूँकि और लेडीज़ क्या, वो तो अपना जाती हैं तो किचन का ही सामान ज़्यादा देखती हैं, बाकी सबके साथ होता है। तो मेरे को भी वहाँ जाके वही सब चीज़ें जो पसंद आती हैं मैं वही ली हूँ। तो ये देखिए, सबसे पहले मैं ये लेके आई हूँ। ये है जैसे हम दाल चावल धोना है तो हम इसमें डाल के, ये जिसमें ये दिए हैं ना, जो इसमें छेद दिए हैं, इसमें से पानी निकल जाएगा, ऐसे अपना करके रख दीजिए। तो ये मैं लेके, मेरे को बहुत दिन से लेना भी था, मेरे को अचानक दिख गया तो मैं ये लेके आ गई। और एक ये क्यूट सा टेडी है और हाथ में ये है, जैसे बच्चे पढ़ रहे हैं तो अपना जो स्टडी टेबल है उसमें रख दो, दिखता भी अच्छा है, है ना, थोड़ा मन खुश हो जाता है। और इसके अंदर पेन वगैरह रख दो, पेन स्टैंड मान लीजिए। तो एक ये लाई हूँ और मैं ये लाई हूँ किचन की टॉवेल, मतलब तीन तीन का सेट है। एक ये लाई हूँ और एक ये है, ऐसा ये लगता है ना कि किचन में अपना भी अपन काम कर रहे हैं, थोड़ा सा हाथ पोंछना या जो भी अपना किचन के पर्पज से किचन में रहेगी, सामान उठाना रखना है, गर्म लगता है, है ना, तो किचन टॉवेल है। और मैं ये फ्लोर मॉप पोछा, जो छोटा वाला पोछा आता है ना, काम वाली लगाती हूँ तो बड़ा, लेकिन किचन में जैसे प्लेटफॉर्म वगैरह पोछना है तो उसके लिए मैं ये लेके आई हूँ। ये चार का सेट है, इसके अंदर छोटे छोटे चार पोछे हैं, तो बहुत दिन चलेंगे क्योंकि हमको पोछना कितना है, सिर्फ प्लेटफॉर्म अकेले साफ करना है बस। और ये सॉक्स हैं, ये मुझे सॉक्स, ये देखिए ये दो, और ये स्पेशल
मैगी। तो मैं बोली चेक करने के लिए ले आती हूँ ये दो पैकेट। और ये मैं दाल ले आई हूँ जो मिक्स दाल है ना, ये मिक्स दाल का एक पैकेट लाई हूँ बस। और एक ये लाई हूँ कि जैसे किचन में बर्तन जो धोना पड़ता है थोड़े बहुत, जैसे क्रॉकरी है, कप वगैरह है, कांच के ग्लास हैं, कांच के बर्तन हैं, चम्मचे हैं, या थोड़े बहुत ग्लास वगैरह हैं, छोटे छोटे बर्तन अगर धोना पड़ा तो। बाकी क्रॉकरी मेन मैं धोती हूँ किचन में, तो उसके लिए मैं एक लेके आई हूँ ये। मेरे को अच्छा लगा, मैंने किचन में रख लूँगी बस, इसी में अपना काम चलेगा। एक ये लेके आई हूँ। तो बस इतना ही सामान लेके आई थी, और तो ज़्यादा कुछ नहीं लाई। दिख तो बहुत कुछ रहा था लेकिन अब कुछ लेने गई नहीं थी, इतने सामान लेके आई थी। और बस आज का मेरा वीडियो यहीं तक। वहाँ से आई हूँ, आने के बाद मैं तुरंत पूरे कपड़े चेंज करी हूँ और उसके बाद फिर मैं अपना बना के खाई हूँ, चूँकि मेरा फास्ट है तो मेरे को जो बना के खाना था वो बना के खाई हूँ। फिर खाना बनाई हूँ, खाना पीना हमारे घर हो चुका है और अभी करीब साढ़े नौ बज रहे हैं रात के। तो मैंने सोचा कि चलो वीडियो का एंड करना है, तो एक बार मैं सामान जो थोड़ा बहुत जो लेके आई हूँ एक बार आप लोगों को दिखा दूँ, नहीं तो ये रहता ना विशाल मार्ट गए थे तो क्या ला, तो वहाँ से मैं ये बस इतना ही सामान लेके आई हूँ। आप लोग बताइएगा कमेंट करके। तो मैं सोची कि आप लोगों को दिखा दूँ कि विशाल तो वहाँ से क्या लेके आए हैं। आज का वीडियो यहीं तक का है, है ना। और तो मैं ज़्यादा आज कुछ कर ही नहीं पाई हूँ, सुबह से वही काम काम, और ठंड के कारण तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है और यहाँ टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा कम है। आप लोग बताइएगा आप लोग यहाँ टेम्परेचर कैसा है, है ना। यहाँ तो दस बारह ऐसे ही चल रहा है, मतलब बाहर निकलने की हिम्मत नहीं हो रही। आई मैं इसलिए शॉल नहीं ओढ़ी क्योंकि मैं रूम के अंदर हूँ, पूरा रूम पैक है, इसलिए आराम से ऐसे बैठी हूँ। रूम के बाहर निकलूंगी फिर शॉल ओढ़ लूँगी, शॉल साथ में लेके चलती हूँ, ठीक है। तो चलिए वीडियो का मैं यहीं पे एंड करती हूँ। आज की वीडियो बस इतनी ही है। अगर आप लोगों को ये वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए, कमेंट करके ज़रूर बताइए, कमेंट आप लोगों के कमेंट का इंतज़ार रहता है, और शेयर कीजिए अपने फैमिली में, फ्रेंड्स में। और जो लोग मेरे चैनल पे आज नए आए हैं या जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप लोग भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और BELL ICON को ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि नई वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप लोगों तक सबसे पहले आ जाएंगी, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं और मिलते हैं एक नए वीडियो में। तब तक के लिए बाय।